नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ IAS. My name is Chand Kuba. दोस्तों, आज के अपने इस सेशन में हम Lao Tzu की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोटेशन डिस्कस करेंगे। एक ऐसी कोट जो कि हमें हमारे विचारों से सावधान करती है, एक ऐसी कोट जो कि हमें हमारे थॉट्स के प्रति कॉशियस करती है, अवेयर होने के लिए कहती है। क्योंकि Lao Tzu का कहना है कि ये आपके जो विचार आपके मन में आते हैं, जिन्हें आप अनफिल्टर्ड आने देते हैं, जिनको आप अपने मन पर प्रभाव छोड़ने देते हैं, यही विचार धीरे-धीरे आपकी डेस्टिनी बन जाते हैं, आपकी तकदीर बन जाते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से Lao Tzu ने विचारों को हमारी तकदीर से जोड़ा है, क्या है पूरा लिंक, वो आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। साथ ही में जो इंपॉर्टेंट शब्दों का इस्तेमाल किया गया है इस कोटेशन में, वो हम डिस्कस करेंगे, उनका मतलब जानने की कोशिश करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा का पूरा सेशन काफी पसंद आएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने सेशन से। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरी जितनी भी पीपीटीज होती हैं उनको आप टेलीग्राम के इस चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही में आपको मेरी जितनी भी वीडियोस आती हैं उनके नोटिफिकेशंस या उनके लिंक्स यहाँ मिल जाएंगे। दूसरी बात यह कि अगर आप मुझे डीएम करना चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम की साइड पे डीएम कर सकते हैं। एक और अच्छी बात मैं आपसे बताना चाहूँगा वो ये कि अगर आप यूपीएससी को लेकर सीरियस हैं, अगर आप यूपीएससी के सीरियस एस्पिरेंट हैं, तो StudyIQ IAS आपके लिए लेकर आया है 10th live foundation batch. ये जो 10th live foundation batch है, इसमें आपको 1000 से भी ज़्यादा घंटे की लाइव क्लासेस दी जाती हैं, साथ ही में आपको रिटन नोट्स दिए जाते हैं, आपको टेस्ट सीरीज दी जाती है और दोस्तों इसके साथ ही आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाती है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको एक मेंटोरशिप प्रोग्राम भी मिलता है, जहाँ पर आपको एक पर्सनल मेंटोर असाइन किया जाता है। और इसी के साथ साथ दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि आपको सीनियर IAS ऑफिसर्स जो रिटायर हो चुके हैं और आईपीएस ऑफिसर से गाइडेंस भी मिलती है। आपको अगर ये कोर्स के लिए एनरोल करना है, आप हमारी वेबसाइट पे जाइएगा और वहां पे जाकर इसके लिए एनरोल कर सकते हैं। इस कोर्स में अगर आप चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल करते हैं तो चांद लाइव का ये ये जो कोड इस्तेमाल करने पर आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे ये कोड या कोर्स मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं Lao Tzu की इस कोट की। देखिए Lao Tzu ने जो कहा था, कहा कि watch your thoughts they become your words. इन्होंने हमें सतर्क किया है कि भाई अपने विचारों के ऊपर ध्यान दो, अपने विचारों को जो आपके माइंड में अनफिल्टर्ड वे में आ रहे हैं, कोई भी विचार आपके मन में आ जाता है और आप उसे आने देते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दो। कहते हैं कि यही विचार आपके शब्दों का रूप ले लेते हैं, आपके शब्दों के द्वारा जाहिर हो जाते हैं। उसके बाद क्या कहते हैं, they become watch your words they become your action. अब जब आपके शब्द जो निकल गए, वो शब्द कब आपके एक्शंस का रूप ले लेते हैं, कब आपके बिहेवियर में तब्दील हो जाते हैं, हमें पता नहीं चलता। और कहता है कि watch your actions they become your habits. अब जो हमारे एक्शंस होते हैं, एक बार हमारा एक्शन हुआ क्योंकि हमने कुछ गलत सोचा, हमारे गलत शब्द निकले और उसके साथ ही गलत एक्शन हो गया, एक बार ऐसा हुआ, उसके बाद रिपीट हुआ, रिपीट होते होते ये हमारी हैबिट बन जाता है। और कहता है जी watch your habits they become your character. और जो हमारी हैबिट्स हैं वो हमारा करेक्टर डिफाइन करती हैं, हमारा चरित्र डिफाइन करती हैं। और ये हमारा चरित्र है, ये हमारा करेक्टर है जो कि हमारी डेस्टिनी, जो कि हमारी तकदीर, जो कि हमारा भाग्य डिफाइन करता है। अल्टीमेटली Lao Tzu का ये एक माध्यम है, ये एक जरिया है, एक तरीका है जिसके द्वारा वो हमें सचेत करना चाह रहे हैं। चलिए एक एक करके यहाँ पर इन कोट को हम देखें। उससे पहले Lao Tzu के बारे में, Lao Tzu के बारे में थोड़ी सी मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। ये जिनको लाओजी भी कहा जाता है, ये एक चाइनीज फिलोसफर हैं, एंशिएंट चाइनीज फिलोसफर हैं, जिनको क्रेडिट दिया जाता है for the founding philosophical system of Taoism. Now Lao Tzu की अगर हम बात करें तो ऐसा कहा जाता है, लेजेंड्स ऐसा कहते हैं कि उन्होंने अपने जो उस समय के लोग थे, उस समय की जो जनता थी, उन्हें काफ़ी ज़्यादा चेताने की कोशिश की। He tried his best to instruct the people in the way of Tao. उनका कहना था the creative and binding force which is called Tao which runs through the universe but no one would listen. उसके बारे में उन्होंने अवेयर किया। जैसे आज हम कहते हैं that there is some energy in us जो कि हमें जिंदा रखे हुए है, there is some energy which is running the whole world. इसी तरह से उन्होंने ताओ के इस कंसेप्ट को डिफाइन किया। उन्होंने कहा कि एक एनर्जी है जो आपके अंदर है, उसको पहचानो। उन्होंने ये भी कहा, his explanation that people could live happier, more fulfilling lives by aligning themselves with the natural flow of the Tao instead of placing themselves in the opposition to it went unheeded. So देखिए, ये एक सच्चाई है। किसी भी समय के जो फिलोसोफर्स होते हैं, किसी भी समय के जो संत महात्मा होते हैं, किसी भी समय के जो मार्गदर्शक होते हैं, किसी भी फील्ड के आप मार्गदर्शक की बात कीजिए, मोस्ट ऑफ द केसेस में आप देखते हैं कि उनको उनके समय में कद्र नहीं मिलती है। उनको जाने के बाद, उनके बीत जाने के बाद उनको याद किया जाता है, उनके बीत जाने के बाद उनको कद्र दी जाती है। ये एक नेचुरल सी बात है जो कि हर कल्चर में लगभग हमें देखने को मिलती है और वही यहाँ पर Lao Tzu के साथ भी हुआ। खैर, उनके जाने के बाद उनकी जो किताब है उसको लोगों ने पहचाना और आज के डेट में ये किताब हमें मार्गदर्शन करती है। पूरे वर्ल्ड में ये एक मार्गदर्शन का सोर्स बनी है। नाउ एक कोटेशन जो इन्होंने आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं, इसको शुरू से देखते हैं। एक एक इनका जो, जो वर्ड है, एक एक जो लाइन है, एक छोटा सा सेंटेंस है, वो हम देखते जाते हैं। क्या कहते हैं? Watch Your Thoughts. सबसे पहले विचार की, थॉट्स की इन्होंने बात की, तो थॉट्स को समझ लेते हैं कि आखिर थॉट्स होते क्या हैं, विचार होते क्या हैं। देखिए, कहता है जी thoughts are the mental cognition, these are our ideas, our opinions, our beliefs about ourselves and the world around us.
नाउ कोई भी विचार हमारे मन में खुद के बारे में कि मैं पढ़ाई में अच्छा हूँ कि मैं पढ़ाई में अच्छा नहीं हूँ, मुझे मेहनत करनी चाहिए कि मुझे मेहनत नहीं करनी चाहिए, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली, अब मुझे आराम करना चाहिए, ये खुद के बारे में विचार हो गया। दुनिया के बारे में विचार हो गया कि दुनिया ऐसी ही है, दुनिया बहुत अच्छी है, कहीं पे हमें लगता है कि दुनिया बहुत ही बुरी है। सो ये जो विचार हैं ये सारे के सारे थॉट्स होते हैं और ये थॉट्स हमें एक नया नजरिया, एक नया पर्सपेक्टिव देते हैं दुनिया के प्रति। मुझे आज लग रहा है कि दुनिया बहुत शातिर है, मेरे आसपास के लोग बहुत शातिर हैं, मैं उन सबको उसी नज़रिए से देखना शुरू कर दूंगा क्योंकि मेरा थॉट है कि भाई सारे के सारे मेरे आसपास के हैं शातिर हैं। मैं क्या करूंगा, सबकी एक्टिविटीज़ में ये फाइंड करना कोशिश कर दूंगा, ये ढूंढना शुरू कर दूंगा कि यार ये इसने तेज़ी कैसे की यहाँ पर, how is it, how is this person a very shrewd person, मैं ये ढूंढना शुरू। सो एक नया पर्सपेक्टिव मिलता है और वहीं पे ये थॉट्स हमें इंस्पायर भी कर जाते हैं। मैं अगर ये सोच लूं कि भाई मेहनत अगर मैं करूं बाकी सब अपने आप चीज़ें कंट्रोल में आ जाएंगी, और अगर मैं इस पर्सपेक्टिव से इस थॉट को धारण करके इस पे काम करना शुरू कर दूं, मेरी लाइफ चेंज हो जाएगी। So ultimately what is thought? एक बीज, एक सीड आप कह सकते हो, आपकी डेस्टिनी का सीड यहां पर हम इसको कह सकते हैं। सो, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने थॉट्स के बारे में खैर यही कहा। और अगर हम थॉट की बात करें तो जो हमारा थॉट होता है वही हमारा रवैया, वही हमारा एटीट्यूड बन जाता है। एक ऐसा थॉट जिसे हम अपने माइंड में बार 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 रिपीट करते हैं वो हमारा एटीट्यूड बन जाता है। एक एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं। लेट्स से कि आपका एक पड़ोसी है मिस्टर एक्स। आपने ये सोच लिया कि मिस्टर एक्स जो है ना वो बहुत ही खराब आदमी है, वो बहुत ही हेल्पफुल you know uncooperative आदमी है, उससे कोई उम्मीद रखनी नहीं चाहिए, होपलेस पर्सन है। जब ये एटीट्यूड, ये जो थॉट है बार बार मैं मिस्टर एक्स के बारे में सोचूंगा तो फिर क्या होगा, मेरे रवैये में उनके प्रति यही थॉट झलकना शुरू हो जाएगा और ये थॉट मेरे एटीट्यूड का सीड बन जाएगा। सो मेरा एटीट्यूड, मेरा रवैया वो इस थॉट से पैदा हो रहा है। सो कोई भी थॉट, कोई भी थॉट जो है वो किस तरह से आपके एटीट्यूड को बनाता है वो हमने यहां पर देखा ना। कहता जी it is important to control your thought. ये चीज को समझने की जरूरत है कि हमारे थॉट जो हैं वो 24 घंटे जब हम कॉन्शियस हैं तब हमारे माइंड में चलते रहते हैं, हमारे मन से हम बात करते रहते हैं, हमारे मन में वो थॉट्स चल रहे होते हैं, वो हमारा मन है जो थॉट्स को चला रहा होता है। सो, हम देखते हैं कि हमारे जो थॉट्स होते हैं वो कंप्लीटली वाइल्डली रन कर रहे होते हैं, हमारा उन पे कोई कंट्रोल नहीं होता है। अगर आप एक बार को अपने आप को साक्षी भाव से एक विटनेस की तरह देखेंगे तो आप पाएंगे कि आप अपने थॉट्स को रन करता हुआ देख पा रहे हैं, आपके थॉट्स आपके कंट्रोल में ही नहीं है। कभी कोई थॉट आ गया, कभी अचानक से कोई थॉट आ गया, कभी आपने गूगल पे कोई न्यूज़ पढ़ ली तो आपका थॉट वहां चला गया, कभी आपके कोई कॉल आ गया वहां चला गया, कभी कोई टीवी पे कुछ देख लिया, घर में कुछ हो गया। सो आपके थॉट्स क्या हैं, कहीं पे टिक नहीं रहे, स्थिरता नहीं है, वो वाइल्डली रन करते हैं।
And it is very difficult to have complete control over thoughts. ऐसा नहीं है कि आप कंप्लीट कंट्रोल एक ही दिन में पा भी लेंगे, ऐसा नहीं है। इनफैक्ट गुरबानी में तो हम देखते हैं कि गुरु नानक देव जी ने ये तक कह दिया, मन जीते जगदी जगजीत, यानी क्या कि अगर आपने हमारे अपने मन को जीत लिया, क्योंकि अल्टीमेटली मन से ही ये थॉट्स आ रहे हैं, और अगर आपने अपने मन को कंट्रोल कर लिया, यानी कि आपने अपने थॉट्स को कंट्रोल कर लिया, तो आपने जग को यानी कि दुनिया को जीत लिया। ना कहता क्या है, if we can become aware that we can control our thoughts, it is the first step to being able to choose the positive thought that will move you forward rather than allowing your inner voice to tell you unproductive things. सबसे पहले अवेयर होना कि भाई हमारे अंदर ये जो कंटिन्यूअस प्रोसेस बातचीत चलती रहती है, इनर वॉइस की तरफ से हमें जो, जो थॉट्स मिलते रहते हैं, इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। ये अवेयरनेस ही जब आ गई, बस आधा काम हो गया। जैसे ही अवेयरनेस आ गई कि यार ये थॉट मेरे मन में क्यों आया, मैं किसी के बारे में बुरा क्यों सोच रहा था, या मैं किसी के बारे में गलत क्यों सोच रहा था, जैसे ही आपके मन में ये अवेयरनेस आ गई, आधा काम तो वहीं हो जाता है, क्योंकि अवेयरनेस पहला कदम है इंप्रूवमेंट की तरफ। आपने ये अवेयरनेस क्रिएट कर लिया अगर अपने बारे में, अपने बारे में कि यार मोस्ट ऑफ द टाइम मैं अपने अगर थॉट्स को एनालाइज करूं तो दिन में 50% तो मैंने बुरा ही सोचा, इनफैक्ट 70% मैंने दूसरों का बुरा सोचा, अपने बारे में बुरा सोचा, अपने उन लोगों के बारे में बुरा सोचा जो कि मेरा सारा टाइम करते हैं। अगर ये अवेयरनेस क्रिएट हो गई तो कॉन्शियसली आप एफर्ट डालते हैं कि नहीं ये वाले थॉट्स मैंने अपने मन में नहीं आने देने, और वही यहाँ पर हमें समझाया गया है। It says if thoughts are left unchecked they can become words and you can actually speak things into existence. So again unchecked thoughts जो हैं वो वर्ड्स बन ही जाते हैं। नाउ दूसरा इसका जो हिस्सा था कोटेशन का, क्या कहता है, Watch Your Thoughts they become your words. ये हम, ये हम अभी देखेंगे। कह रहे जी वॉच योर वर्ड। नाउ कहता है कि वर्ड्स बन जाते हैं आपके थॉट्स। नाउ वर्ड्स होता क्या है, शब्द होते क्या है? शब्द एक जरिया है to explain yourself, to communicate, और एक मीन्स ऑफ एक्सप्रेशन है। इसमें एक स्टेटमेंट, कोई कमेंट, कुछ भी आ सकता है, व्हाट एवर यू से, वो शब्द है, वो वर्ड है, राइट ना। ये एक जरिया है, मीन्स ऑफ एक्सप्रेशन है। अब कहता है जी we express our thoughts which are in the conscious mind और subconscious level of the mind. So हम उन थॉट्स को ही अपने शब्दों के जरिए एक्सप्रेस कर रहे होते हैं जो कि हमारे कॉन्शियस या फिर सबकॉन्शियस माइंड में होते हैं। अलग-अलग फिलोसोफर्स ने थॉट्स या वर्ड्स की अगर हम बात करें, अलग-अलग फिलोसोफर्स ने हमें हमारे वर्ड्स के बारे में समझाया है, हमें बताया है कि किस तरह से हमारे वर्ड्स हमारा वर्ल्ड बन जाते हैं, हमारे वर्ड्स हमारा वर्ल्ड तय करते हैं, हमारी डेस्टिनी तय करते हैं। सो क्या कहा ना, यहाँ पे शेड राइट हैं, उन्होंने क्या कहा, कहते हैं जी your tongue is your rudder, it will steer the direction of your life and the outcome of your situations 98% of the time.
सो क्या यहाँ पे उन्होंने टंग यानी कि जुबान जिससे हमारे शब्द बनते हैं उसको रटर बोल दिया। अब रटर या फिर रट होता क्या है समझते हैं। देखिए, आपने अक्सर देखा होगा कि एक जो कच्चा रास्ता होता है उस कच्चे रास्ते पर हमें टायरों के निशान देखने को मिलते हैं। ये जो टायरों के निशान होते हैं ये रटर होते हैं, इसको रटर कहा जाता है। The impression left by some tyres etcetera. या फिर आपने कदमों के निशान देखे होंगे, वो कदमों के निशान अगर कच्ची ज़मीन पर या फिर मिट्टी में देखे होंगे। अब वो जो एक कदमों का निशान या फिर वो जो टायर के निशान आपको दिखाते हैं, दिखते हैं, वो रट होते हैं। बेसिकली हमें ऐसा लगता है कि वो हमारा रास्ता है और वो एक रास्ता बन भी जाता है। ये क्या कह रहा है? टंग इज योर रटर, ये आपका रास्ता तय कर रही है, आपकी जुबान, आपके शब्द आपका रास्ता तय कर रहे हैं और उसी रास्ते पर आपको ये लेकर जाएंगे। साथ में क्या कह दिया? Words are words create world. So इसके लिए हमें सावधान रहना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं। 98% ऑफ द सिचुएशंस में आपके शब्द होते हैं जो कि डिसाइड करते हैं कि आपका आउटकम क्या होने वाला है। नाउ फिर क्या कहता है? Watch your thoughts, they become your words. हमने अभी देखा। Watch your words, they become your action. Now actions की बात कर रहा है। एक्शंस क्या होता है? हम कुछ भी करते हैं, हम किसी भी तरीके से बिहेव करते हैं, वो हमारा एक्शन होता है। नाउ एक्शंस को थोड़ा सा और डीपली समझते हैं। उससे पहले हम एक कंसेप्ट ऑफ एटीट्यूड समझते हैं। देखिए, एटीट्यूड, रवैया, इसमें ये तीनों चीजें आ जाती हैं। हम अगर एटीट्यूड की बात करें तो इसमें क्या होता है, देखिए इसमें तीन कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है कॉग्निटिव कंपोनेंट, जिसे हम नॉलेज पार्ट कह देते हैं, जिसको हमारे बिहेवियर को जो इफेक्ट करता भी है। दूसरा क्या होता है, इफेक्टिव पार्ट होता है, जो कि हमारा फीलिंग पार्ट होता है। How we feel about others generally depend on the knowledge. So again C A B component उसे कह देते हैं। सो सी का मतलब क्या हो गया, कॉग्निटिव पार्ट, यानी कि हमें नॉलेज क्या है। ए का मतलब हो गया इफेक्टिव, यानी कि फीलिंग्स क्या है। बी का मतलब हो गया बिहेवियर। नाउ एक्शन कहाँ आ गए? एक्शन आ गए यहां पर, एक्शन आ गए हमारा बिहेवियर। अब अभी तक की जो हमने कोटेशन समझी वो क्या थी? कहता है जी Watch Your Thoughts. अगेन हमारे जो कॉग्निटिव पार्ट है उससे हमारे वर्ड्स बनेंगे, वर्ड से हमारे एक्शन बनेंगे। सो वो यहां पर हमें लिंक समझना चाहिए कि हमारा जो बिहेव, जो नॉलेज है, जो हमारा थॉट है, वो किस तरह से हमारे बिहेवियर में आता है और वो हमारे एटीट्यूड में भी झलक जाता है, हमारा रवैया भी इसी से बनता है। ऑलराइट, नाउ कहता है जी Watch Your Thoughts, they become your words, watch your words, they become your actions. So our thoughts and words ultimately result into our actions और बिहेवियर, ये हमने देख ही लिया। फिर आगे क्या कहता है, Watch your thoughts, they become your words, watch your words, they become your actions, watch your actions, they become your habit. अब हैबिट्स का क्या मतलब है? देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा कि हैबिट्स होती हैं वो हमारे एक्शंस, जो वो हमारा बिहेवियर जो कि हम बार बार रिपीट करते हैं, वो हमारी हैबिट होता है। So a habit is a routine of behaviour that is repeated regularly and tends to occur subconsciously. आप देखिए, पहली बार आपको सुबह छह बजे उठकर अगर पढ़ना है, एक्शन अगेन ये एक्शन है, उसमें आपने क्या किया, उसमें आपने बहुत सारा एफर्ट डाला। सुबह छह बजे सर्दी में पढ़ना है, ठंड में उठना है, आपका एफर्ट गया, काफी ज्यादा एफर्ट गया। मन को तसल्ली देनी पड़ी कि भाई आज पढ़ो, इसको आगे हम बेनिफिट लेंगे। आपने मन को भी तसल्ली दी, अपने शरीर को भी समझाया कि भाई उठना तो पड़ेगा। आपने बहुत सारा एफर्ट करके सुबह उठे। अब ये दूसरे दिन जब दोबारा उठे थोड़ा सा कम परेशान हुए, तीसरे दिन जब उठे तो थोड़ा सा और कम परेशान हुए, चौथे दिन, पांचवें दिन, इस तरह से धीरे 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 करके ये सब कॉन्शियसली एक रूटीन बन गया। अब आपको सोचना नहीं पड़ता कि भाई सुबह उठना कितना टफ है। हर दिन आपको उठ के अपने आप को एटलीस्ट उस लेवल पे समझाना नहीं पड़ता है कि भाई उठो, पहले दिन जितना टफ था आज उतना नहीं रहा है। और धीरे धीरे अगर ये कंटिन्यूड रहता है आपकी लाइफ का एक रूटीन बन जाएगा, इसमें आपको कुछ सोचना भी नहीं पड़ेगा। इसी तरह से आपने जब पहली बार गाड़ी चलानी शुरू की होगी तो उस समय आपका हंड्रेड परसेंट फोकस रहा होगा रोड पे। आप कोई बोलता भी है साइड में तो क्या करते हैं, उसे चुप करा देते हैं। लेकिन जब ये धीरे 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 रिपीट होता रहा एक्शन, आज चलाई, फिर तीन दिन लगातार चलाई, फिर आठ दिन लगातार चलाई, धीरे धीरे हम इतने ज़्यादा परफेक्ट हो जाते हैं कि सबकॉन्शियस माइंड गाड़ी चला रहा होता है, हम अपना फ़ोन में भी देख रहे होते हैं, साइड वाले से बात भी कर रहे हैं, म्यूजिक भी सुन रहे हैं। सो इस तरह से आप देखिए हमारे जो एक्शंस होते हैं, पहली बार में वो एक्शन और बाद में जो रिपीट होता है वो हमारी हैबिट बन जाती है। इसी तरह से बुरी हैबिट्स भी बनती हैं, इसी तरह से अच्छी हैबिट्स। आज एक बार आपने मुश्किल, एक बार स्मोक करना शुरू किया, उससे खांसी वगैरह भी हुई होगी, थोड़ा सा हाई भी मिला होगा, उसको आपने एक बार पे नहीं रोका, वो रिपीट होता गया, होता गया, होता गया और वो रिपीट होकर आपकी हैबिट बन गया। इसी तरह से जितनी भी बुरी आदतें हैं, जितने भी बुरी आदतें हैं वो इसी तरह से हमें धारण करते हैं या हम उनको धारण करते हैं ना। कहता है जी watch your thoughts they become your words, watch your words they become your action, watch your actions they become your habit, and watch your habits they become your character. अब करेक्टर क्या है, what is character? अब करेक्टर क्या, करेक्टर को डिफाइन कैसे किया जाए, चलिए देखते हैं। कहते हैं जी term character is used to describe a person's most prominent attributes. It is the sum total of features and traits that form an individual's nature. Now attributes या फिर यूं कहें sum total of what you do, sum total of what you do, say and think. आप जो बोलते हो, जो करते हो, जो सोचते हो, उसका सम टोटल जो है वो आपका करेक्टर बन जाता है।
सो, ये वो डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं जो आपको दूसरों से अलग करते हैं, खास करके आपके जो मोरल फीचर्स हैं जो कि आपको दूसरों से डिस्टिंक्ट करते हैं, ये आपका करेक्टर होता है। सो, ऐसा character, again good character bad character, वो इसी से डिफाइन होता है। सो, वो एट्रीब्यूट्स जो कि अगर अच्छे हैं तो आपका करेक्टर अच्छा हो जाएगा, वो आपका गुड करेक्टर बना देते हैं। वो एट्रीब्यूट्स जो कि बुरे हैं आपका करेक्टर बुरा हो जाएगा। इस तरह से काम करता है। So character of a person determines what kind of person you are and what type of relations you form in the life. So ये आपका करेक्टर ही है। अगर आप एक, एक अच्छे भले इंसान हैं, अगर आप फ्रेंडली हैं, अगर आप हेल्पफुल हैं, तो आपका लाइफ का व्यू भी वैसा होगा कि दूसरों की मदद करनी चाहिए, लोग आपको परसीव भी वैसे करेंगे और आपकी लाइफ वैसे बन जाएगी, आपकी कंपनी भी वैसी बनेगी। अगर आप हैं ही ऐसे कि भाई अपना फायदा बाकियों का नुकसान, आपको कंपनी भी वैसे मिलेगी। Again what goes around comes around, ये भी हमें याद रखना चाहिए। सो, आपकी लाइफ वैसी ही हो जाती है जैसा आपका करेक्टर होता है। गुड करेक्टर क्या होता है? कहता है जी when you say that someone has a good character, we are expressing the opinion that his or her nature is defined by the worth worthy traits like integrity, courage and compassion. ये करेज, कंपैशन, इंटीग्रिटी हमारे करेक्टर में वैसे ही आ जाता है क्या? ये वैसे नहीं आता है। हम हमारे विचारों में इस चीज़ को पहले लेकर आते हैं। हमें ये सोचना पड़ता है कि भाई कोई भी सिचुएशन आ गई, डगमगाऊंगा नहीं, यूपीएससी है, कोई भी एग्जाम है, हार मिलेगी, दोबारा उठूंगा, आगे बढ़ूंगा। ये थॉट हमारे मन में आता है। ये जब थॉट हमारे मन में आता है, ये हमारे वर्ड्स में आता है, yes I can do it. ये हमारे एक्शंस में आता है, हमारी हैबिट बनता है, फिर जाके हमारा करेक्टर बनता है। एकदम एक दिन में करेक्टर डेवलप नहीं होता। मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि एक दिन में करेक्टर डेवलप नहीं होता है, अच्छा हो या फिर बुरा हो, एक दिन में करेक्टर डेवलप नहीं होता है ना। क्या कहा? People of good character are guided by the ethical principles even when it is physically dangerous or detrimental to their career, social standing or economic well-being. अब ये मैंने कह दिया कि भाई एक अच्छा करेक्टर अगेन वर्चूज वैल्यूज से बनता है। मेरी अगर वैल्यू है कि मुझे सच बोलना पसंद है, मैं अब सच ही बोलता हूँ, उससे मेरा करियर का नुकसान होता है या फिर मुझे नुकसान वैसे होता है, मैं डरता नहीं हूँ, राइट? सो वो मेरे करेक्टर को डिफाइन करते हैं। They do the right thing even when it costs more than what they want to, you know, pay. Now, no one is born with good character. It is not hereditary trait and it is not determined by the single noble act. एक दिन में एक अच्छा कार्य कर दिया उससे आपका करेक्टर नहीं बनता है। एक कार्य किया उससे क्या बना? एक एक्शन बन गया।
लेकिन एक्शन को आप रिपीट करते हो तो क्या बनती है? हैबिट बनती है। हैबिट को जब आप लेकर चलते हो फिर करेक्टर बनता है। सो, एक नोबल एक्ट से आपका अच्छा करेक्टर बन ही जाएगा, ऐसा नहीं होता है। क्यों? एक्शन, एक्शन से फिर क्या हो गई? हैबिट। हैबिट को अगर रिपीट करते हैं करेक्टर हो गया। फिर आखिरी में क्या कहता है? कहता है जी watch your character, it becomes your destiny. Now destiny है क्या? अगर इसका डिक्शनरी मीनिंग देखें तो डिक्शनरी, डिक्शनरी मीनिंग आता है ultimate agency which is regarded as the pre determining the course of events, जो कि आपके लाइफ में एक ऐसी एजेंसी या एक ऐसी ताकत, एक ऐसी पावर, एक ऐसी एजेंसी जिसको बोल दिया गया है यहाँ पे, जो कि आपके लाइफ में क्या होने वाला है उसे प्री डिटरमाइन करती है, उसे क्या कह दिया? डेस्टिनी कह दिया। और हमारी लाइफ में क्या तय करता है कि हम कहाँ पहुँचेंगे, वही Lao Tzu ने बताया क्या कि हमारे थॉट्स जो कि हमारा वर्ड बनते हैं, फिर हमारा एक्शन बनते हैं, एक्शन से हमारी हैबिट बनते हैं, हैबिट से हमारा करेक्टर बनते हैं, उससे तय होता है कि हमारी डेस्टिनी क्या है। सो अल्टीमेटली क्या हुई हमारी डेस्टिनी? जो हमारे थॉट्स में है वो हमारी डेस्टिनी हो। सो हमारे थॉट्स हमारी डेस्टिनी तय कर रहे हैं। नाउ विलियम शेक्सपियर्स ने भी कहा था क्या कि it is not in the stars to hold our destiny but in ourselves. ये हमारे सितारे नहीं तय करते हैं कि हम कहाँ जाएँगे, हमारा भाग्य क्या होगा, ये हम खुद तय करते हैं। और खुद कैसे तय करते हैं? अगेन थॉट से कहानी शुरू होती है, राइट। इसी तरह से विलियम जेनिंग्स ने भी कहा था destiny is not matter of chance, it is matter of choice, it is not a thing to be waited for, it is the thing to be achieved. Destiny ये नहीं है कि मैटर ऑफ चांस है, हो गया, ऐसा नहीं है। डेस्टिनी को अचीव किया जाता है। It is something which is not to be waited, it is something which is to be achieved. अंत में दोबारा ये फ्लो चार्ट देख लेते हैं जो कि हमें समझकर आगे इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले अपने थॉट्स को कंट्रोल कीजिए, क्योंकि थॉट्स को अगर कंट्रोल कर लिया तो अगेन मन जीत लिया, जग अपने आप जीत लेंगे। पॉजिटिव थॉट्स को आने दिया जाए, नेगेटिव थॉट्स के ऊपर कॉन्शियसली हमें रोक लगानी चाहिए। उसके बाद क्या है, वर्ड्स। अगेन थॉट्स अगर इंप्रूव हो गए तो वर्ड्स अपने आप इंप्रूव होंगे एंड एक्शन अपने आप इंप्रूव होंगे, हैबिट्स अपने आप इंप्रूव होंगी, करेक्टर हमारे में रिफ्लेक्ट होगा ही होगा, और अगर करेक्टर अच्छा हो गया तो हमारी डेस्टिनी अपने आप सही हो जाएगी। बस इतना ही था आज का हमारा ये सेशन। आई होप कि आपको ये कोटेशन पसंद आई होगी एंड इसकी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। इसकी जो भी पीपीटीज हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, वो पीपीटीज आपको टेलीग्राम के इस चैनल पर मिल जाएगी। अगर आप Live Foundation Batch ज्वाइन करना चाहें तो चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी कोई अगर आप हमारे, अ, टेली हमारे चैनल पे सब्सक्रिप्शन करते हैं हमारी वेबसाइट पे जाकर या हमारी ऐप पे, तो चांद लाइव का ये कोड इस्तेमाल करने पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे दोस्तों। Till then thank you and have a great day ahead. Thank you.